मेरा अनुरोध होगा माननीय राष्ट्रीय महामंत्री तरुण चुग जी से कि पहले आपको संबोधित करें। माननीय तरुण चुग जी।
भारतीय जनता पार्टी में सागर भाई, जो कि एक बहुत बड़ा नाम है, Gujarat की कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, पूर्व राज्यसभा सदस्य और Gujarat के अंदर छात्र आंदोलन में जिन्होंने बहुत बड़ी भूमिका अदा की। लगभग 2000 किलोमीटर की यात्रा, कॉलेजेस के अंदर एनएसयूआई का आधार बनाना, एक बहुत बड़ा कांग्रेस का एक ऐसा चेहरा जो लगातार वहां के नेतृत्व को युवा सप्लाई करता रहा, युवा नेतृत्व देता रहा। पूर्व सांसद रहे, अलग अलग पदों पे रहे, एआईसीसी के सदस्य रहे, Gujarat प्रदेश कांग्रेस कमेटी के वाइस प्रेसिडेंट रहे। एक लंबी श्रृंखला है इनके साथ जहां इन्होंने Gujarat के अंदर कांग्रेस को एक नेतृत्व दिया। लेकिन आज ये भारतीय जनता पार्टी के आंगन में आए हैं और सदस्यता इन्होंने आज पार्टी की ली है। मैं इनका तहे दिल से स्वागत करता हूं। भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन करते समय इन्होंने जो मन के इन्होंने बातें मेरे साथ की, क्योंकि मैं, संजय भाई और चावड़ा जी इनके साथ इकट्ठे थे, कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जिस तरह पिछले सात वर्ष इस देश के अंदर और उससे पहले लगभग चौदह वर्ष Gujarat के अंदर गरीबों के लिए काम किया, गरीबों के जीवन में परिवर्तन लाने का काम किया। मेरे साथ चर्चा कर रहे थे सागर भाई कि देश के अंदर Gujarat एक पहला प्रदेश था जहां गरीब कल्याण मेले लगते हैं। Gujarat एक ऐसा प्रदेश है जहां नरेंद्र भाई ने गरीब के जीवन को किस तरह सिस्टमाइज अपग्रेड करना है उसका ढांचा विकसित किया और जिसके स्तर पर आज वो काम जारी है। और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के एक बड़े नेतृत्व को, बड़े व्यक्तित्व को, बड़े-बड़े कार्यों को देखकर और कांग्रेस पार्टी की लगातार नलायकी, कल भी उन्होंने कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष के रूप में, क्योंकि अब कांग्रेस में वहां बचा कोई नहीं, नेतृत्वविहीन, दिशाहीन, नीतिविहीन Gujarat की कांग्रेस देश की कांग्रेस की तरह वो भी हो गई है। तो इसलिए एक बड़ा चेहरा आज भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुआ है।